किसी के सपने पूरे हो गए और किसी के सपने रह गए अधूरे। किसी को सोना मिला और किसी को सोने जीतने की उम्मीद। चलिए जानते हैं आज हम ओलंपिक पेरिस 2024 के बारे में और एक एक छोटी छोटी बातों पर नज़र डालेंगे। मेरा नाम वैभव कौशिक है और मैं आप सभी का संस्कृति आईएएस के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर स्वागत करता हूं। आज हम देखेंगे पेरिस ओलंपिक 2024 के बारे में, जहां पे बहुत सारे विवाद के मुद्दे भी रहे और बहुत सारी खुशी के पल भी। भारत का क्या प्रदर्शन रहा ये भी देखेंगे और भारत की तरफ से किस किस ने बढ़िया प्रदर्शन किया वो भी देखेंगे। तो चलिए जानते हैं अपनी इस पूरे के पूरे टॉपिक को। ये आपके लिए एग्जाम को अगर ध्यान में रखें तो पेपर वन और पेपर थ्री के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अब यहां से हम देखना स्टार्ट करते हैं कि अलविदा पेरिस, जो कि आपका एक स्टेडियम दिखाई देता है और उस स्टेडियम का नाम है स्टेट डी फ्रांस। क्या नाम है? State de France. वहां पर ये जो समापन समारोह हुआ और उसमें आपकी मनु भाकर और पी श्रीजेश, इन्होंने बढ़िया से अपने देश का झंडा लहराया और यही हमारे ध्वजवाहक बने। अब जानते हैं पूरी जानकारी और यहां पर सबसे पहले आपको देखना होगा कि ओलंपिक 2024 में मेडल टेबल में भारत कहां दिखाई देता है। तो भारत दिखाई देता है 71 पोजीशन पर, इकहत्तरवीं पोजीशन पर, जिसमें कोई भी गोल्ड नहीं मिला है। यहां पर ध्यान देने वाली बात है कि सोना नहीं मिला है, गोल्ड नहीं मिला है, एक हमें रजत पदक मिला है और पांच हमें कांस्य मिले हैं। तो टोटल हमारे जो मेडल दिखाई देते हैं वो दिखाई देते हैं कितने? छह। और ये काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके हर एग्जाम के लिए, क्योंकि यहां से क्वेश्चंस आ रहे होते हैं। एक क्वेश्चन आपसे ये भी पूछा जाएगा कि इस पूरी टेबल को किसने टॉप किया है, तो यूएसए ने यहां पर टॉप किया है और ये चीज भी आपको ध्यान रखनी है। उन्होंने 40 गोल्ड लिए हैं, 44 सिल्वर और 42 ब्रॉन्ज लिए हैं और टोटल उनकी जो संख्या रही है वो 126 रही है। तो ये चीज भी आपको ध्यान रखनी होगी। सेकंड नंबर पे चाइना रहा है और वो मात्र आपके गोल्ड में तो बिल्कुल इक्वल है, लेकिन वहां पर टोटल नंबर में वो थोड़ा पीछे दिखाई देता है। इस चीज को आपको ध्यान में रखना है। लेकिन हमारे लिए इंडिया बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इस चीज को अच्छे से याद रखिएगा कि भारत इकहत्तरवें नंबर पे दिखाई देता है। चलिए आगे चलते हैं। अब देखते हैं कि भारत की तरफ से जो ध्वजवाहक रहे हैं वो दो सेरेमनी होती है, दो तरीके के समारोह होते हैं। उसमें देखेंगे जो उद्घाटन समारोह है उसमें आपको पीवी सिंधु और शरद जी दिखाई देते हैं ध्वजवाहक के रूप में। और जब समापन समारोह देखा तो वहां पर हमारा जो ध्वज वाहक बने हैं वो कौन बनी है? मनु भाकर और पिया श्रीजेश। तो ये दोनों ही जोड़ियां आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं। इन दोनों ही जोड़ियों के नाम आपको पता होने चाहिए। यहां पे दोनों व्यक्तियों के और वहां पर दोनों व्यक्तियों के नाम आपको बहुत अच्छे से अपने ध्यान में रखने हैं, क्योंकि ये आपके एग्जाम्स के लिए बहुत ज्यादा जरूरी हो जाते हैं। चलिए आगे देखते हैं कि भारत के जो पदक वीर हैं, क्योंकि ये वो व्यक्ति हैं जिन्होंने भारत को क्या दिलाया है, मेडल दिलाया है, क्योंकि इनके नाम हमारे भारत के इतिहास में स्वर्ण अक्षरों में लिखे जाएंगे तो हमें अपने जहन में भी लिखने होंगे। सबसे पहले यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा आपको अमन सहरावत। इन्हें क्या मिला है? इन्हें ब्रॉन्ज मिला है और ये पहलवान है, ठीक है, इन्हें ब्रॉन्ज मिला है। इसके बाद आपको कुशाले जी दिखाई देते हैं, स्वप्निल कुशाले, इनको भी ब्रॉन्ज मिला है और ये क्या है? ये शूटर हैं। यहां से एक जोड़ी दिखाई देती है जिसमें मनु और आपके कौन दिखाई देते हैं? आपके सिंह साहब दिखाई देते हैं और इन्होंने भी क्या जोड़ जीता है? इन्होंने भी ब्रॉन्ज जीता है। उसके बाद मनु तो इस भारत की वो बेटी के नाम से जानी जा रही है जिसने एक नया रिकॉर्ड बनाया भारत के इतिहास में कि एक ही बार में दो मेडल जीत लिए। तो मनु भाकर का नाम आपको बहुत ईमानदारी से याद करना होगा क्योंकि ये पूछा जाएगा आपके एग्जाम्स में। बाकी आगे चलते हैं तो नीरज चोपड़ा आपको दिखाई देंगे। इंडिया की तरफ से सिल्वर इन्होंने ही जीता है और वो भी किसमें? भाला फेंक प्रतियोगिता में, जो जैवलिन थ्रो दिखाई देती है उसमें। अब ये जो बीच में आपको दिखाई दे रही है हॉकी की टीम, ये भी हमारा क्या लेके आई है? ब्रॉन्ज लेके आई है, कांस्य पदक लेके आई है। तो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। तो कुल मिला के पांच ब्रॉन्ज दिखाई देते हैं और एक आपको सिल्वर दिखाई देता है। सिल्वर को आप रजत कहते हैं और ब्रॉन्ज को आप कांस्य कहते हैं। ये चीज आपको ध्यान रखनी होगी। क्लियर है ये बात? चलिए आगे देखेंगे तो यहां से अब आपको कुछ ओलंपिक में भारत का इतिहास पता होना चाहिए जो कि आपके लिए बहुत जरूरी है, हर एग्जाम्स में दिखाई देगा। तो इस पे भी थोड़ी सी नजर डाल लेते हैं। भारत में सबसे पहले जो ओलंपिक गेम्स में 1900 में हिस्सा लिया था, क्लियर है ये बात? तो आपसे पूछा जाएगा कि सबसे पहले भारत कब एंटर किया, तो आपको याद रखना है 1900 में। एथलेटिक्स में भारत की ओर से जो नॉर्मन प्रिचर्ड है, इन्हीं का रिकॉर्ड तोड़कर मनु ने एक नया कीर्तिमान स्थापित किया है। उन्होंने दो सिल्वर मेडल जीते थे और इस तरीके से वो भारत के ओलंपिक में मेडल जीतने वाले पहला एशिया देश बन गया था, इंडिया। ठीक है, इन्हीं का रिकॉर्ड तोड़ के मनु अब एक मेन भारतीय के रूप में, क्योंकि ये कौन थे? ये ब्रिटिशर्स थे। जब हमारा देश आजाद नहीं हुआ था तब इन्होंने भारत की तरफ से ये जीता था। लेकिन आजाद भारत की बेटी कौन है? मनु भाकर है। तो वो आपको नाम याद रखना होगा।
चलिए आगे देखते हैं। तो प्रिचर्ड इंडिया ब्रिटिश एथलीट थे, ये मैंने आपको बता दिया। ग्रीष्मकालिक ओलंपिक में भारत ने 1900 से लेकर 2022 के बीच में कुल 35 मेडल जीते हैं और इसमें बहुत सारे आपको कैटेगरी दिखेगी, जैसे कि 10 गोल्ड, 9 सिल्वर और 16 ब्रॉन्ज। अब 2022 तक मैंने यहां पे बताया है आपको, क्योंकि 2024 का डाटा मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले समझा दिया है, तो वो यहां पे मैंने नहीं लिखा है। ये 2022 तक है और वो भी कहां से लेकर 1900 से लेके, तो 1900 से लेके 2022 तक ये पूरा डाटा आपके पास अब रहेगा। आगे देखेंगे तो आगे आपको दिखाई देगा कि मेंस हॉकी में भारत सबसे ज्यादा अभी तक सफल रहा है। मेंस हॉकी की तरफ से टोटल जो 12 ओलंपिक मेडल जीते गए हैं उनमें से 8 गोल्ड दिखाई देते हैं, एक सिल्वर दिखाई देता है और 3 ब्रॉन्ज दिखाई देते हैं। क्लियर है ये चीज। भारत ने अपना जो पहला ओलंपिक गोल्ड जीता था वो 1928 में जीता था, जब भारतीय मेंस हॉकी गोल्ड मेडल को जीतकर लाई थी। ये भी चीज आपको याद रखना है, ये फैक्ट आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, ये चीज आपके लिए बहुत जरूरी है याद रखना। यहां से एक फैक्ट ये भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि भारत के लिए जो पहला व्यक्तिगत गोल्ड जीता है किसी ने, तो वो जीता है किसने? शूटर अभिनव बिंद्रा जी ने। तो आपने देखा होगा एक शानदार सा एक लड़का जो राइफल अपने हाथ में लेके शूट करता था और उसका नाम था अभिनव बिंद्रा। उन्होंने ही भारत को क्या जिताया था? पहला व्यक्तिगत गोल्ड जिताया था। ये चीज आपको ध्यान रखनी होगी। और ये जो चित्र आपको दिखाई दे रहा है ये भारत की महान हॉकी टीम का है जो कई बार मेडल्स जीत के लेके आई। आगे चलते हैं और आगे समझते हैं कि इस बार 2024 में जो पेरिस ओलंपिक रहा है उसमें क्या-क्या विवादित मुद्दे रहे हैं उनको देखेंगे। तो सबसे पहले ये जो आपको फोटो दिखाई दे रहा होगा, आपने बॉक्सिंग में देखा होगा कि एक महिला को ये कह के फाइट में रोक दिया गया कि वो एक पुरुष है। आपने सुना भी होगा। तो वो बहुत ही ज्यादा अहम मुद्दा हो जाता है इस तरीके के कंपटीशन में, जो विश्व का एक महाकुंभ है खेलों का, तो वहां पे इस तरीके की अगर कोई बात दिखाई देती है तो वो बहुत ज्यादा जरूरी है आप तक पहुंचना, उनकी पूरी जानकारी पहुंचना। तो यहां पे क्या हुआ कि जेंडर को लेकर विवाद के बीच में ईमान खलीफा, ये आपको नाम याद रखना है, ईमान खलीफा ने पेरिस ओलंपिक में जो गोल्ड जीता है, अभी आपको पता होगा कि इन्होंने गोल्ड भी जीत लिया है, और किसको हरा के? चाइना के जो बॉक्सर है उनको हरा दिया है। तो उसको हराकर इन्होंने गोल्ड जीता है। और ये कहाँ की है, ये आपको बहुत इजी वे में ये चीज याद रखनी है कि ये जो अल्जीरिया दिखाई देता है वहां की ये स्पोर्ट्समैन है, वहां की बॉक्सर है और ये इनके ऊपर ट्रांसजेंडर या जेंडर के आरोप लग रहे थे, इस तरीके की बातें चल रही थी। तो इस महिला बॉक्सर ने फाइट बीच में से ही छोड़ दी थी और अपने आप को हटा दिया था। तो ये बहुत अलग तरीके का विवाद था। दूसरा विवाद आपको देखने ये मिला कि जो ये खूबसूरत सी महिला दिखाई दे रही है, इसकी खूबसूरती ही इसको ओलंपिक से बाहर लेके चली गई। अब ये कौन है? इनका नाम है लुआना। अब लुआना एक स्विमर हैं और ये बहुत ही शानदार स्विमिंग करती हैं, लेकिन ओलंपिक से बाहर करने का फैसला उनकी खूबसूरती के आधार पर लिया गया और ये फैसला ना केवल विवादास्पद था बल्कि अस्वीकारणीय भी था। और बहुत ही ऐसा मतलब कहीं नहीं लिखा हुआ है कि अगर आप खूबसूरत हैं तो कहीं से आप बाहर हो जाएंगे। तो ये तो बहुत ही अलग तरीके की चीज थी। अब यहां से आगे बढ़े तो आपको इंडिया के बिहाफ पे अगर कोई विवाद दिखाई दिया तो वो पूरे विश्व में दिखाई दिया और वो था हमारी विनेश फोगाट जी का। तो विनेश फोगाट का क्या केस रहा है कि ओलंपिक 2024 में मात्र 100 ग्राम वजन इनका क्या था, अधिक मिला था। क्या मिला था? अधिक मिला था और इनको डिस्क्वालीफाई कर दिया था गोल्ड की रेस से। तो अगर ये 100 ग्राम वजन कम होता तो शायद भारत के लिए एक गोल्ड भी आ जाता। ये चीज आपको ध्यान रखनी है। और डिस्क्वालीफाई होने के बाद इन्होंने कहा कि चलो ठीक है, डिस्क्वालीफाई हो गए हैं, लेकिन एक संस्था है जिसका नाम है CAS, जिसका पूरा फुल फॉर्म दिखाई देगा कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन। तो यहां पर इन्होंने अपील की। ये वो संस्था है जो कि आपके जितने भी खेल हैं उनके जितने भी केसेस हैं उनको सुनती है। तो वहां पे इन्होंने अपील की और उसका अब जो जजमेंट आएगा वो आएगा कब, 13 अगस्त को। तो देखना होगा कि इनको सिल्वर मिलता है कि नहीं मिलता है, क्योंकि इनका कहना था कि सर अगर मेरी ठीक है 100 ग्राम वजन मेरा ज्यादा है तो वो गोल्ड की जो रेस है उसमें ज्यादा दिखाई देता है, जो गोल्ड की फाइट होने वाली थी उसमें ज्यादा दिखाई देता है, लेकिन उससे पहले तो मेरा 100 ग्राम वजन ज्यादा नहीं था, तो मुझे वो पदक देने चाहिए और मुझे सिल्वर मिलना चाहिए। तो इसका अब 13 तारीख को रिजल्ट आएगा। चलिए अब थोड़ा सा जान लेते हैं कि ओलंपिक में जो उसका इतिहास रहा है प्राचीन ओलंपिक का, क्योंकि आपको पता है कि ओलंपिक दो भागों में दिखाई देते हैं, एक प्राचीन ओलंपिक और एक नवीन ओलंपिक। तो प्राचीन ओलंपिक में क्या है, प्राचीन काल में यूनान एक देश जिसका दिखाई देता है और उसकी राजधानी एथेन दिखाई देती है, वहां पे स्टार्ट हुए थे।
और ये किसके लिए? ग्रीक देवता ज्यूस के सम्मान में स्टार्ट किए गए थे। तो उनकी जब पूजा होती थी तो वहां त्योहार के रूप में जब मनाया जा रहा होता था तो खेल कूद भी होते थे, वहीं से ये स्टार्ट हुए। एक तरफ ये मान्यता भी है कि एक पर्वत दिखाई देता है आपको, ग्रीक जमीन का सबसे ऊंचा पर्वत, जिसका नाम क्या है? ओलंपस। तो उसी के नाम पे ये आपको स्पोर्ट्स दिखाई देते हैं। 776 ईसा पूर्व से लेके तीन सौ तिरानवे ईस्वी तक ये गेम्स प्राचीन काल में हुए हैं, लेकिन उसके बाद 1500 सालों तक ये गेम्स नहीं हुए। ये चीज आपको ध्यान रखनी है कि 1500 सालों तक ये गेम्स बिल्कुल नहीं खेले गए। उसके बाद ये रोक दिए गए थे। कब रोक दिए गए थे? वो 393 में ये रोक दिए गए थे। ये चीज आपको ध्यान रखनी होगी। चलिए आगे देखते हैं और आगे आपको देखने मिलेगा आधुनिक ओलंपिक खेल का इतिहास। तो आधुनिक खेल का जो इतिहास दिखाई देता है olympics में, वो क्या है कि ये 6 अप्रैल 1896 में ग्रीस के एथेंस में पहली बार ओलंपिक खेले गए। तो ये डाटा आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा। अब ये कैसे स्टार्ट हुआ, इसका भी एक इतिहास है, और वो इतिहास क्या है कि 1894 में पेरिस में एक ओलंपिक खेलों को लेकर, उनके पुनरुद्धार को लेकर एक कांग्रेस की कमेटी बनाई गई और उसका आयोजन करने की बात की गई। तो उसमें फाइनल किया गया कि चलो हम खेल खेलेंगे, और इसको नवीन ओलंपिक कहा गया। और ये चार भागों में आपको दिखाई देते हैं। एक आपको दिखाई देगा ग्रीष्मकालीन, एक आपको दिखेगा शीतकालीन, एक पैरा ओलंपिक और एक यूथ ओलंपिक। तो आपसे पूछा जाएगा कि जो मॉडर्न olympics हैं, जो नवीन olympics हैं, वो कितने तरीके के दिखाई देते हैं, तो आपका आंसर क्या होना चाहिए? चार होना चाहिए। इसमें तीन तरीके के मेडल दिए जाते हैं। आपको सबसे पहले बीच में दिख रहा होगा गोल्ड, इधर सिल्वर और इधर ब्रॉन्ज, जिसे हम स्वर्ण, रजत और कांस्य कहते हैं। ये चीज आपको ध्यान देनी है। और ये जो चित्र आपको दिखाई दे रहा है, ये पहले मॉडर्न olympics का फोटो है, जब एथेंस में 1896 में ये हुआ था। ये चीज आपको बहुत अच्छे से ध्यान रखनी होगी। आगे चलते हैं तो ये एक चित्र आपने कई बार देखा होगा जब जब olympics की बात आती है। तो olympics के चिन्ह का ये इतिहास हम जान लेते हैं। इसमें आपको दिख रहा होगा कि पांच महाद्वीप दिखाई दे रहे हैं, पांच रिंग्स दिखाई दे रही हैं और पांच कलर दिखाई दे रहे हैं। उसके साथ साथ एक सफेद कलर भी दिख रहा है। तो पांच कलर रिंग्स के और एक बेस का कलर। तो ये बेस का कलर सफेद है और जो रिंग्स हैं उनके पांच कलर हैं। तो ये चीज आपको बहुत अच्छे से ध्यान रखनी होगी कि पांच रिंग्स के कलर हैं, जिसमें नीला, पीला, काला, हरा और लाल दिखाई देता है, जो पांच महाद्वीप को बताते हैं।
और ये जो आपको बेस सफेद दिखाई दे रहा है वो चीज भी आपको ध्यान रखनी है। तो ये छह कलर आपको टोटल किसमें दिखाई देते हैं? ओलंपिक के इस पूरे पूरे फ्लैग में दिखाई दे रहे होते हैं। और इसका डिजाइन कब किया गया था? 1913 में इसका डिजाइन किया गया था। किसके द्वारा किया गया है? ये क्वेश्चन कई बार पूछा जा सकता है आपसे। पियरे डी कुबर्टिन के द्वारा ये डिजाइन किया गया था। इसका मतलब आपको समझ में आएगा कि ये जो पूर्ण रंग दिखाई देता है उसका अर्थ क्या है? छह ओलंपिक के रंग, सफेद पृष्ठभूमि, उस पर नीला, पीला, काला, हरा और लाल, जो ओलंपिक वाद की एक सार्वभौमिकता का प्रतीक दिखाई देता है। चलिए अब यहां से इस पूरी कहानी का एक एंड जो कि आपके क्वेश्चन पर समाप्त होता है, और वो क्वेश्चन क्या है उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। दिए गए कथनों पर विचार करें और सही उत्तर का चयन करें। भारत में सबसे पहले ओलंपिक गेम्स में 1900 में हिस्सा लिया था। पहले ओलंपिक गेम्स 1897 में हुए थे। भारत की तरफ से पेरिस ओलंपिक के समापन समारोह में ध्वजवाहक मनु भाकर और आपके पी आर श्रीजेश रहे हैं। ये चीज आपको याद रखनी है। उत्तर क्या देना है आपको? केवल एक और तीन सही, केवल तीन सही, केवल एक और दो सही, और डी ऑप्शन सारे के सारे सभी सही। ठीक है, तो इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। उम्मीद करता हूं कि ये क्लास, ये वीडियो आप सभी के लिए एग्जाम के प्रति बहुत ज़्यादा मदद करेगी। जय हिंद, जय भारत।